Hello friends, plants and pets lover में आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज बात करेंगे curryplant के बारे में। मीठा नीम भी बोलते हैं इसको। ये हमारे लिए इतने फ़ायदे हैं इस प्लांट के कि ये गुणों की खान है हमारे लिए। और पहले मैं इसके फ़ायदे ही गिना देती हूँ कि इसमें क्या-क्या पाया जाता है। करी पत्ते में फाइबर, मैग्नीशियम, कॉपर और कार-, कार्बोहाइड्रेट जैसे कई पोषक तत्व पाए जाते हैं। ये हमारे शरीर के बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करता है और वज़न घटाने में भी ये फ़ायदा करता है। खाली पेट अगर आप सुबह सुबह पत्ते खाते हैं तो डायबिटीज़ भी दूर होती है, मतलब शुगर कंट्रोल करता है। और इसमें पाया जाने वाला जो फॉलिक एसिड और आयरन पाया जाता है वो एनीमिया के खतरे से भी हमें बचाता है। तो आप इसकी पत्तियां इंटेक कीजिए, खाइए ज़रूर। और सुबह सुबह धोकर आप पाँच छः पत्तियां खाएंगे और बहुत ही टेस्टी लगती हैं। मैं खुद फ्रेंड जो यूज़ करती हूँ मैं वही आपके साथ शेयर करती हूँ। तो ये इसके फ़ायदे हैं। तो आप इसको ये हेयर केयर में भी बहुत ज़्यादा यूज़ होता है फ्रेंड्स। ऑयल इसका मैं बनाती हूँ, तो आप भी इसको यूज़ कीजिए, खाने में यूज़ कीजिए, इसकी तड़का लगाइए इसके पत्तों का, बहुत ही अच्छा होता है दाल वगैरह जो भी बनाते हैं। तो ये देखिए मैंने फरवरी में बहुत अच्छे से हार्ड प्रून कर दिया था और इसके ऊपर पहले मैं एक वीडियो डाल चुकी हूँ। उस टाइम ये इतना बुशी नहीं था और अभी देखिए फ्रेंड्स ये बहुत ही ज़्यादा बुशी हो, हो चुका है। इसको सनलाइट चाहिए, धूप में रखना है, छः सात घंटे की धूप में रखिए, जितना धूप में रखेंगे। अभी प्रूनिंग की बात करूंगी, इसको प्रूनिंग करते रहिए तभी ये प्लांट बुशी बनेगा। तो मैंने फरवरी में इसको हार्ड प्रून किया था, उसके बाद अभी देखिए फिर इसके ऊपर सीड्स बने थे, वो मैंने सीड्स भी तोड़ दिए थे क्योंकि वो ज़रूरी होते हैं। अगर आपको सीड्स बनाने हैं फिर प्लांट थोड़ा ग्रोथ भी नहीं करता है। तो अभी मैं इसको ये देखिए प्रून कर रही हूँ, थोड़ा थोड़ा सॉफ्ट प्रूनिंग कर ज़रूरी होती है क्योंकि ऊपर की ये छोटी छोटी पत्तियां आप तोड़ते रहेंगे तो फिर वहाँ से दो तीन ब्रांचेज निकल आती हैं। तो यही तरीका होता है इसको बुशी बनाने का। इसको बुशी बनाइए तभी सुंदर प्लांट लगेगा, तभी अच्छा हेल्दी प्लांट लगेगा। तो मेरे पुराने हैं ये, दो तीन साल पुराने हैं मेरे ये दोनों, अ, curryplant. तो ऐसे ही मैं इनकी केयर करती हूँ और मैं बहुत ज़्यादा यूज़ करती हूँ खाने में, इसको बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो जो आज मैं fertilizer इसमें दूंगी उससे इसकी, अ, खुशबू भी बढ़ेगी इसमें पत्तों में और स्ट्रॉन्ग खुशबू हो जाएगी और टेस्ट भी अच्छा आएगा। तो ज़रूर आप ये प्लांट लगाइए अपने गार्डन में। और प्लांट थोड़ा हमें इसका पॉट में ज़्यादा केयर करनी पड़ती है। अगर ये आपका ज़मीन में लगा है फिर तो ये पूरा पेड़ ही बन जाता है, इतनी जल्दी बढ़ता है ये प्लांट। ये देखिए मेरा भी बहुत अच्छे से ग्रोथ हो चुकी है, अभी हेल्दी प्लांट है। और इसमें मैंने जब मैंने इसमें fertilizer शुरू में दिया था तो मैंने इसमें बोन मील और उसके साथ वर्मी कंपोस्ट और नीम खली ये मिलाकर दीजिए, थोड़ा एक चम्मच हल्दी भी डाल दीजिए तो बहुत ही बेस्ट fertilizer इसके लिए तैयार हो जाता है। और वैसे भी मंथ मंथ में आप ज़रूर इसको वर्मी कंपोस्ट या गोबर की खाद आपके पास है तो वो देते रहिए। अब मैं तो बता रही हूँ तोड़ने का तरीका। अगर आपको यूज़ करनी है पत्ती तो पत्ते खींच कर मत तोड़िए, ऐसे नीचे की साइड से आपको तोड़ने हैं, नीचे से। ऊपर वाले पत्ते ताज़े वाले कभी भी मत तोड़िए, जो नीचे की स्टेम होती है ये पूरी पत्ती तोड़नी है आपको। ये पूरी मतलब लंबी सी टहनी तोड़ लेनी है, ऐसे नहीं कि पत्ते वहीं से खींच लें, वो गलत तरीका होता है तोड़ने का। उससे प्लांट अच्छे से ग्रोथ नहीं करता और सुंदर भी नहीं लगता अगर आप ऊपर से ही पत्ते तोड़ते रहेंगे। तो इसलिए जो पुराने पत्ते हैं नीचे वाले वो ही आप यूज़ कीजिए पहले और बाद में फिर ऊपर के कीजिए। तो ये अच्छा तरीका होता है, सबसे बेस्ट तरीका है कि आप नीचे से पत्तियाँ तोड़िए। अब बात करेंगे fertilizer देना है इसमें। मिट्टी पहले देखिए, इसको पानी ज़्यादा नहीं चाहिए, कम पानी चाहिए इसको। ऐसा नहीं कि आप पानी बहुत ही सोगी सोगी मिट्टी बनाकर रख दें, ऐसे नहीं रखना है। और वेल ड्रेन सॉइल तो इसकी रखनी है। अब मैं देखिए गुड़ाई कर रही हूँ, मेरे हर प्लांट की आपने मिट्टी देखी होगी कितनी भुरभुरी मिट्टी रहती है। और बीच बीच में इसको fertilizer जैसे मैंने बताया वो देते रहिए, तभी हमारा प्लांट ग्रोथ करेगा। और आज का जो fertilizer है वो इसको पत्तियाँ भी हरी बनेंगी और इसकी पत्तियों में खुशबू भी होगी। ये है मेरा आज का fertilizer, ये इसके लिए बेस्ट fertilizer है, आप ये ज़रूर दीजिए। इसमें आप ये 20-25 दिन में एक बार यूज़ कर सकते हैं, कोई भी इसका साइड इफ़ेक्ट नहीं है, पूरी तरह से ऑर्गेनिक है। ये है दही। दही जितनी पुरानी और खट्टी होगी उतने ही उसके बेस्ट रिजल्ट होंगे इस प्लांट पे। आप इसमें भी दे सकते हैं और मिर्च के प्लांट के लिए भी ये बेस्ट होती है ये। और स्प्रे भी कर सकते हैं इसका पानी में मिला करके, छान करके अच्छी तरह से बॉटल में, और आप स्प्रे कीजिए। तो दही में बहुत अच्छी मात्रा में nitrogen, phosphorus, potassium, calcium, magnesium और विटामिन बी टू और बी ट्वेल्व और लैक्टिक एसिड और मैग्नीशियम, ये सारे बहुत ही अच्छी मात्रा में, इतने सारे न्यूट्रिशंस हैं इसमें, न्यूट्रिएंट हैं कि प्लांट बहुत अच्छे से स्ट्रॉन्ग बनेगा और ग्रोथ भी बहुत अच्छी होगी और पत्तियां भी एकदम ग्रीनिश बनेंगी। तो इसको आप ज़रूर यूज़ कीजिए। और अगर इसको आप तांबे के लोटे में भिगो कर रखते हैं, रख देते हैं 2-3 दिन के लिए छोड़कर, फिर जब उस पर ग्रीन ग्रीन वो आ जाता है तो वो तो बहुत ही बेस्ट रहता है इसके लिए। लेकिन मैंने ऐसे ही खट्टा दही था मैंने लिया है, 2-3 चम्मच हैं दही, मैंने इसको फेंट लिया है अच्छे से। आप अच्छे से फेंट लिए। वैसे तो छाछ का यूज़ करना चाहिए, लेकिन छाछ हमारे पास नहीं होती है तो हम तो दही यूज़ कर सकते हैं। तो गांव वगैरह में जो मलाई निकाल लेते हैं और फिर छाछ बच जाता है नीचे का पानी, वो ही यूज़ करना चाहिए। लेकिन आप दही भी यूज़ करिए, दही भी खट्टी दही यूज़ कीजिए और इसको अच्छी तरह से फेंट लीजिए। अब ये मैंने इतना पानी लिया है, इसमें मैंने 2-3 चम्मच मिलानी है जो मैंने फेंट के रखी हुई है दही, और इसको मिलाकर एक प्लांट में मैं एक बार में दूंगी। दोनों प्लांट में fertilizer यही सेम देने वाली हूँ अभी, और इसी से प्लांट की अच्छे से ग्रोथ होगी। तो ये ज़रूर दीजिए। और बारिश के मौसम में इसकी बहुत ही अच्छी ग्रोथ हो जाती है, बहुत ज़बरदस्त बढ़ता है बारिश के मौसम में। और सर्दियों में ये थोड़ा डोरमेंसी में जाता है 2 महीने के लिए प्लांट बस, और बाकी ये पूरे साल ग्रोथ करता रहता है।
और अगर इसको रिपोर्ट करना है तो फिर बारिश के दिनों में कीजिए, बहुत अच्छे से आपका प्लांट ग्रोथ करेगा। तो मेरा तो अभी रिपोर्ट नहीं करूँगी, अगले साल मैं इसको रिपोर्ट करूँगी। अभी मेरा बारह इंच का पॉट है, ये इसी में लगा हुआ है। ये देखिए तैयार हो चुका है fertilizer. अब मैं पूरा इस इसमें डाल दूँगी ये, और इतना ही और बनाकर मैं दूसरे प्लांट में यूज़ करूँगी। तो आप ये ज़रूर दीजिए, fertilizer बनाइए और अपने curryplant में दीजिए। और फ्रेंड्स, इसके पत्ते बहुत ही हमारे लिए गुणकारी हैं, इनको यूज़ कीजिए, अपनी किचन में यूज़ कीजिए और वैसे भी आप इसको खा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी वीडियो? अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you friends.